नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज मैं पशुपालन कैलेंडर पशुओं को माह जून के बारे में कुछ जानकारी कैसे देखभाल करनी उसके बारे में बताना चाहता हूँ। एच एस बी क्यू का टीका के दस से पंद्रह दिन पहले सभी पशुओं को डिवर्मीग कर देना चाहिए ताकि टीका प्रभावी हो। पशुओं को पचास से साठ ग्राम खनिज मिश्रण एवं बीस ग्राम नमक प्रतिदिन देना चाहिए। पशुओं के मौसम में पैदा की गई ज्वार और जहरीली पदार्थ हो सकता है जो बाजरा या ज्वार होता है, जो पशुओं के लिए हानिकारक है। तो अप्रैल माह में बुआई की गई ज्वार को किसानों द्वारा दो तीन बार पानी अवश्य दें। बरसात के मौसम में चारे की अच्छी पैदावार लेने के लिए ज्वार एवं मक्का की बुआई करें। खरीफ चारा ज्वार, बाजरा, बोड़ा इत्यादि की बुआई प्रारंभ कर दें। हरे चारे की फसल से अधिक उत्पादन लेने के लिए उन्नत किस्म के बीज का प्रयोग करें। चूँकि जून माह का महीना काफ़ी गर्म रहता है, इसलिए पशु को लिए अलग से शेड का निर्माण करना चाहिए तथा अधिक से अधिक स्वच्छ पानी पिलाना चाहिए। अधिक दूध देने वाली पशुओं को कैल्शियम फास्फोरस सत्तर से सौ ग्राम प्रतिदिन देना चाहिए या पिलाना चाहिए। पशुओं को बाह्य परजीवी से बचाने के लिए पशु चिकित्सक की सलाह पर दवा का प्रयोग नियमित रूप से करना चाहिए। पिछले माह में जो हमने जानकारी दी थी उसके अनुसार आपको अब जो जून के बाद जुलाई महीना है उसमें इस माह में पशुओं को वर्षा ऋतु आने की संभावना रहती है, अतः पशु परिसर को सूखा एवं साफ रखना चाहिए तथा गर्मी व नमी जनित रोगों से पशुओं को बचाना चाहिए। अंतः परजीवी एवं बाह्य परजीवी का प्रकोप इस माह में काफ़ी होता है, अतः इस इनसे तथा इनके संबंधित रोगों को रोगों को बचाव अवश्य करना चाहिए। खुरपका मुँहपका, एफ एम डी रोग, गलघोटू रोग, एच एस बी क्यू, लंगड़ी बुखार, कृष्ण जंघा, इंटोबैक्टीरिमिया रोग के टीके यदि नहीं लगाए गए हैं तो अवश्य लगवा लें। इस माह में भैंस का बयान शुरू हो जाता है। अंतः अतः प्रजनन संबंधी सावधानियों के साथ नवजात की सुरक्षा हेतु पूरी जानकारी प्राप्त होना चाहिए। जैसे पैदा होने के साथ बच्चे के नाल को एक पॉइंट तीन से दो इंच तक धोगे से बांधकर नए ब्लेड से काटकर टिंचर आयोडीन लगाना चाहिए। प्रसूति गाय एवं भैंस को अलग साफ हवादार सूखा स्थान पर रखना चाहिए। इस माह में दुग्ध उत्पादन हेतु उचित मात्रा में खनिज लवण की मात्रा पशुपालकों की सलाह पर दिया जाना चाहिए, अन्यथा खनिज लवण की कमी से रोग हो सकते हैं। सिंचित करें, हरे चारे को खेतों में जानवरों को नहीं जाने दें, आ, क्योंकि लंबी गर्मी के बाद अचानक वर्षा से जो हरे चारे की बढ़वार होती है, इनमें साइनाइड्स जहर पैदा होने से चारा जहरीला हो जाता है। यह ज्वार के फसल में विशेष तौर पर होता है। ऐसी फसल को समय पूर्व कच्ची अवस्था में न काटें, न जानवरों को खिलाएं। चारे के लिए मक्की की दूसरी फसल बोने का उचित समय, बीज मात्रा पच्चीस से तीस किलो प्रति एकड़ का उपयोग करें। बहु ऋतुजीवी चारा घासों की बुआई करें। संतुलित आहार के लिए मक्का, बाजरा, लोबिया एवं का बुआई एक साथ आपको करना चाहिए। पशुपालक भाइयों, जो अगला महीना है वो है जून। जून महीने में आपको अगला महीना है, ये सा ये दो दोनों माह में आपको पशु को खासा ध्यान रखना चाहिए। पशु जो है गर्मी ख़त्म होती है, बरसात शुरू होने की अवस्था रहती है, इसमें ज़्यादा बीमारियां भी लगती है, तो आपको खासा जो है ध्यान रखना चाहिए। इन बीमारियों से बचाव के लिए टाइम से डिवर्मीग और वैक्सीनेशन या टीकाकरण अवश्य करवाना चाहिए। Thank you, धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm.